वेलकम दोस्तों, और एक नए वीडियो में आप सभी लोगों को स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में सीखेंगे एक इंस्टाग्राम अकाउंट को परमानेंटली कैसे डिलीट करें। आपको अगर आपका अकाउंट को परमानेंटली हमेशा के लिए डिलीट करना है तो उसके लिए आप लोग क्या करेंगे, बहुत लोग सेटिंग नहीं ढूंढ पा रहे हैं तो इसलिए मैसेज कर रहे हैं। तो ये वीडियो मैं बना रहा हूँ कैसे आपको इंस्टाग्राम का अकाउंट डिलीट करना होता है, ये मैं दिखाऊंगा। तो पहले आपको क्या करना होगा, जो इंस्टाग्राम का अकाउंट है आपको लॉगिन कर लेना है, उसके बाद इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लेना है, ठीक है। तो ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखेंगे आपको नीचे में देखिए यहाँ पे कॉर्नर पे आपका एक आइकॉन देख रहा, देख पा रहे होंगे, आपका जो प्रोफाइल आइकॉन है वहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक तीन लाइन आप देख पा रहे होंगे टॉप राइट साइड कॉर्नर में, वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो सेटिंग एंड एक्टिविटी, तो उसके नीचे ही देख पाएंगे अकाउंट सेंटर, तो अकाउंट सेंटर में क्लिक कर देंगे। आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपका जितना भी अकाउंट है ये दिखाएगा। उसके बाद नीचे धीरे धीरे आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे पर्सनल डिटेल्स, तो पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका जो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन वो दिखाएगा, आपका डेट ऑफ बर्थ दिखाएगा। नीचे आप लोग देख सकते हो अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे दो ऑप्शन आएगा, आपको नीचे जो ऑप्शन देख पा रहे होंगे डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे जितना भी अकाउंट आपका इंस्टाग्राम पे लॉगिन है वो यहाँ पे दिखाएगा। उसमें से आप जो अकाउंट को डिलीट करना चाहते हो वहाँ पे आप लोग क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही यहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे जो मेन चीज़ आपको समझना है, दो ऑप्शन दिखाई देगा, एक डीएक्टिवेट अकाउंट टेम्पोररीली और एक डिलीट अकाउंट परमानेंटली। मतलब पहला वाला जो ऑप्शन है, आप मान लीजिए किसी कुछ दिन के लिए आप आपका जो अकाउंट है आप डीएक्टिव करना चाहते हो तो उसके लिए आप ये ऑप्शन यूज कर सकते हो। अगर आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट करना है तो उसके लिए नीचे वाला जो ऑप्शन है ये आप यूज कर सकते हो। तो हम लोग क्या करेंगे, आपका मेरा जो अकाउंट है इसको परमानेंटली डिलीट करेंगे तो उसके लिए नीचे वाला ऑप्शन चूज करेंगे। उसके बाद कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका अकाउंट क्यों आप डिलीट करना चाहते हो उसके लिए कुछ रीजन पूछा जाएगा, तो यहाँ पे आप कोई भी एक अकाउंट चूज कर लेना। यहाँ पे मैं चूज कर रहा हूँ क्रिएटेड ए सेकेंड अकाउंट, तो यहाँ पे हम लोग क्लिक कर देंगे। उसके बाद कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे, अनदर अकाउंट और इंस्टाग्राम ये लिखा दिख कर आएगा। इसके बाद ये देखिए कंटिन्यू बटन है, यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपका अकाउंट का जो पासवर्ड है वो आपको डालना होगा। यहाँ पे मेरा इंस्टाग्राम का पासवर्ड मैंने दे चुका हूँ। उसके बाद कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका एक मैसेज दिखाई दे रहा है कि आपका अकाउंट डिलीट तो हो रहा है बट थर्टीन सितंबर के अंदर अगर आप लॉगिन कर लोगे तो आपका अकाउंट डिलीट नहीं होगा। इसका मतलब आपको 30 दिन का समय दिया जाता है। अगर आप 30 दिन लॉगिन नहीं करते हो तो आपका अकाउंट परमानेंटली हमेशा के लिए डिलीट हो जाता है। दोस्तों यही था छोटा सा वीडियो में। अगर आपको अच्छा लगे एक लाइक करना, कुछ भी डाउट है इस वीडियो के बारे में नीचे कमेंट में बताना। अगर आप मेरा चैनल को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और बेल आइकन भी क्लिक कर देना, क्योंकि मैं ऐसा ही वीडियो डालता रहता हूँ।